Hello everyone, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया कि हम natural fibres के बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखी है types of natural fibres and synthetic fibres. अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं cotton fibres. Cotton fibres को मैं तीन वीडियोस में कंप्लीट करने वाला हूँ, क्योंकि इसके टॉपिक्स बहुत ज़्यादा हैं, तो तीन वीडियोस तो मान के चलो तीन वीडियोस तो लगेंगे ही लगेंगे इस कम, इस टॉपिक को कंप्लीट होने में। तो आज हम डिस्कस करेंगे उसका इंट्रोडक्शन, उसका cultivation और उस cotton में कौन-कौन से डिसीजेस होते हैं, कौन-कौन से इंसेक्ट जो होते हैं उस पर अटैक करते हैं, उसको डैमेज करते हैं, और commercial classification of cotton. Introduction. Cotton एक नेचुरल ओल्डेस्ट फाइबर है जिसका यूज़ अपन ज़्यादातर textile पर्पस के लिए यूज़ लेते हैं। Cotton का जो cultivation है वो वर्ल्ड में एवरी कंट्रीज़ में होता है और उसमें से भी ज़्यादातर cotton cultivation जो ज़्यादा से प्रोडक्शन होता है वो USA, India, China, Brazil, Mexico, Egypt, इन कंट्रीज़ में ज़्यादातर प्रोडक्शन होता है cotton का। Cultivation, cultivation की जो प्लांटेशन करते हैं अपन वो मार्च और अप्रैल के महीने में होती है और ये डिपेंड करता है वर्ल्ड के नेचर के ऊपर और जो उन उनके जो प्लांट्स जो है उनके बीच में जो स्पेस होता है वो डेढ़ से दो सेंटीमीटर का होना चाहिए और उसमें कुछ प्रिकॉशन अपन को रखनी पड़ती है, जैसे उसमें जो उस cotton को डैमेज करने के लिए इंसेक्ट होते हैं उससे अपन को उसकी प्रिकॉशन करनी पड़ेगी, फिर उसको डिसीज से भी बचाए रखना पड़ेगा। फिर जून के महीने में फ्लावर्स आ जाते हैं उन cotton के ऊपर, cotton प्लांट्स के ऊपर, और फिर वो डिसअपियर होते हैं। After disappearing the flower, the seed become gradually surrounded by a soft fibrous substances and the flowers pod appears and it grows to full size in August month. The enlightenment of the seed causes the pod of burst and a ball of white fiber in brought to light. Means उसमें जो पोड आते हैं वो पोड ब्रस्ट होने हो जाते हैं और जो उसमें वाइट कलर के फाइबर आते हैं, बॉल फाइव बॉल होते हैं। ओके, इस पीरियड में, इस पीरियड में उनको इमीडिएटली कलेक्ट कर देना चाहिए cotton fibre को एक्सट्रैक्शन के लिए। ओके, और cotton is a seed hair and it grate out the pod as soon as seed in man mature. Okay, the fibre help helps the seed to fly in the air and gets carried out away by air flow to other places. Okay, means जो उसमें फाइबर, जो सीड्स होते हैं वो फाइबर हवा के साथ साथ वो उड़ के एक प्लेस से दूसरे प्लेस में चले जाते हैं। तो जब सीड एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाए, हवा में उड़, हवा में उड़ जाते हैं, जिससे अपन को वो डैमेज हो जाते हैं, उसमें, उसमें सीड्स, उसमें सॉइल वगैरह लग जाती है। तो उस वो हो उससे पहले अपन को उसमें प्रिकॉशन रखने के लिए बोला था, तो उसमें जो cotton बॉल जो उसको तोड़ देना चाहिए। उससे क्या होगा, उससे, उससे ये होगा कि उनको जितना जल्दी तोड़ेंगे उतना जल्दी अपन फ़ायदे में रहेंगे और अपन का जो प्रोडक्शन का जो लॉस होता है वो लॉस ना हो, इससे अपन बच सकते हैं। उनको तोड़ने के बाद, उन वो cotton बॉल्स को तोड़ने के बाद वो ट्रांसफ़र होते हैं जिनिंग फैक्ट्रीज में। जिनिंग फैक्ट्रीज में ट्रांसफ़र होने के बाद वहाँ पे जिनिंग फैक्ट्रीज में क्या होता है, सीड को अलग किया जाता है, फाइबर्स को अलग किया जाता है। एक तरह की सीड, एक तरह के इम्प्योरिटीज मान सकते हो आप, इम्प्योरिटीज है एक तरह की, बीज अलग हो जाते हैं और cotton जो फाइबर होता है वो अलग हो जाता है। और ये वर्ल्ड में इसका जो अप्रोक्सीमेट प्रोडक्शन होता है पर एकड़ वो होता है 320 के जी इन द वर्ल्ड में। और इन, इन अब हमारे इंडिया की बात करें तो 170 के जी अपन को प्राप्त होता है cotton पर एकड़। फिर उसके बाद उसमें कौन-कौन से इंसेक्ट अटैक करते हैं, कौन-कौन सी डिसीज़ होती है उसमें, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो damage by insect, cotton plant has a large list of insect enemies such as cotton boll weevils, bollworms, pink bollworms, Lygus and aphids are generally attack cotton. And उसकी प्रिकॉशन के लिए जब ये अटैक करते हैं, जब ये इंसेक्ट फाइबर cotton के ऊपर अटैक करते हैं तो अपन को उसमें उनके प्रिकॉशन के लिए, उनका प्रिवेंट करने के लिए उसमें अपन डीडीटी छिड़क देते हैं, बेंजीन हेक्साक्लोराइड छिड़क देते हैं और भी केमिकल्स होते हैं जो उसमें अपन यूज़ कर सकते हैं उनको प्रिवेंट करने के लिए cotton की। ओके, जिससे अपन को एफिशिएंट प्रोडक्शन मिल सके। और उसकी cotton की डिसीजेस होती है वो लेस प्रॉब्लमेटिक होती है कंपैरिजन इंसेक्ट से। Cotton डिजीज़ जो होता है उसमें कौन कौन सी डिजीजेस अपन हो सकती है, सीडिंग डिजीजेस होती है, रूट्स डिजीजेस होती है, leaves leaf and stem diseases होती है, जिससे अपन को प्रोडक्शन में लॉस होता है, तो इससे अपन को बचना चाहिए। अब शुरू करते हैं अपन commercial classification of cotton. Commercial classification को अपन ने क्लासीफाई कर रखा है according to the source and their staple length. ये छह प्रकार के होते हैं: Sea Island, Egyptian cotton, Brazilian cotton, Indian cotton, American cotton and China cotton. तो अपन शुरू करते हैं सी आइसलैंड cotton. ये एक it is come originally from Barbados and it is grow in India, sorry USA and Florida. Florida एक कंट्रीज होती है, वहाँ पे ये ग्रोथ होता है। ये एक लंबे फाइबर्स होते हैं, फाइन फाइबर्स होते हैं, सॉफ्ट एंड सिल्की भी होते हैं इन द नेचर में। ओके, एंड uh, इसकी जो स्टेबल लेंथ होती है वो अराउंड फोर होती है, फाइव सेंटीमीटर और इससे ज़्यादा होती है। अब आते हैं इजिप्शियन cotton. इजिप्शियन cotton भी एक आइसलैंड की तरह ही इसकी प्रॉपर्टीज होती है। इस, ये भी एक long fine soft and silky fibres होते हैं। इस, लेकिन इसकी स्टेबल लेंथ जो होती है वो आइसलैंड सी आइसलैंड cotton से कम होती है। इसकी होती है साढ़े पाँच, साढ़े तीन से साढ़े चार सेंटीमीटर होती है। ये इजिप्शियन और मिडल ईस्ट कंट्रीज में अवेलेबल होता है। Okay, Brazilian cotton. Brazilian cotton को अपन पेरुवियन cotton भी कहते हैं। ये पेरू, पेरू और ब्राज़ील में अवेलेबल होता है। इसकी जो स्टेबल लेंथ होती है वो तीन से चार सेंटीमीटर होती है। और ये एक उस जब उस ये एक हर्ष और वायरी टू टच होता है, लेकिन ये एक इलास्टिक नेचर का फाइबर्स होता है। अब आता है अमेरिकन cotton. अमेरिकन cotton की जो स्टेबल लेंथ होती है वो ढाई से साढ़े तीन सेंटीमीटर की होती है और ये यूएसए में अवेलेबल होता है। अब आता है Indian cotton. Indian cotton, Indian में जो cotton हो, cotton जो होता है वो वाइट कलर का होता है और ये और जो इसकी स्टेबल लेंथ होती है वो तीन से दो से तीन सेंटीमीटर की होती है। अब आता है चाइना cotton. चाइना cotton जो होता है वो चाइना में अवेलेबल होता है और इसकी स्टेबल लेंथ जो होती है 1.5 टू 2 सेंटीमीटर। ओके, और आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने लर्न किया कि cotton की cultivation, उसमें कौन कौन से इंसेक्ट और डिसीज जो होते हैं वो cotton के ऊपर अटैक करके उसको ख़त्म कर देते हैं, उसको नष्ट करते हैं cotton को। तो उसके लिए हमने कुछ केमिकल्स बताए कि अपन को उसके कुछ उपाय बताए कि इसको किस तरह से अपन प्रिवेंट कर कर सकते हैं। ओके, और फिर हमने बताया कि उसका कॉमर्शियल क्लासिफिकेशन किस तरह से होता है। ओके, अब इसके बाद अपन नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट जो वीडियोस बनाऊंगा उसमें हम सीखेंगे उसका मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी लेंगे और उसकी इम्प्योरिटीज़ ऑफ cotton या फिर उसका जो उसमें कौन कौन से केमिकल कंपोजिशन होते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होते हैं आज का वीडियो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, comment और share कर दीजिए। जिसको इसकी ज़रूरत हो उस उस तक ये पहुंचाने का काम अब आपका है। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी पीडीएफ वगैरह चाहिए तो हमारा telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ पे जाके ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर कोई भी आपको क्वेरीज हो तो comment ज़रूर करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें। Thank you.